आत्मा सो परमात्मा, आप में सब में वो परम आत्मा विराजमान है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel gurukul24 में। और आज हम बात कर रहे हैं उस शख्सियत के बारे में जिनका नाम है pandit jasraj. तो भारतीय संगीत के चमकते सितारे जिनका रिसेंटली अमेरिका के New Jersy में डेथ हो गई है और इन्होंने भारतीय संगीत को पूरे विश्व के मंच पर स्थापित किया है। तो ऐसी शख्सियत के बारे में आज हम उनको श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए उनके बारे में कुछ और जानते हैं कि उनका कैसा जीवन था। तो बात करते हैं उनका जीवन परिचय के बारे में। तो सामान्य उनका जीवन था, लाइफ। उनका परिवार हरियाणा के फतेहाबाद जिले में और पीली मंदोरी ग्राम में रहता था, जहां उनका जन्म हुआ। कब हुआ? 28 जनवरी 1930 में। और जन्म के बाद उनका जो फैमिली है, परिवार हैदराबाद शिफ्ट हो जाता है, वहाँ पर ये रहने लगते हैं। इनके जो पिताजी हैं पंडित मोतीराम जी, जो कि मेवात घराने से संबंधित थे। हरियाणा के पास का एक क्षेत्र मेवात, वहाँ पर संगीत घराने की एक विशिष्ट परंपरा है जहाँ पर ख्याल गायकी मुख्य रूप से गाई जाती है। इनके पिताजी पंडित मोतीराम जी भी उन्हीं घराने से संबंधित एक प्रमुख संगीतज्ञ थे। इनके जो पिताजी की मृत्यु के पश्चात इनके बड़े भाई है पंडित मणिराम ने इनको प्रारंभिक शिक्षा दी थी pandit jasraj को। और प्रारंभिक शिक्षा के बाद शुरुआत में ये तबला वादक के रूप में कंसर्ट में जाते थे, कार्यक्रमों में जाते थे। और तबला वादक के रूप में जब ये बढ़ते बढ़ते 14 वर्ष में पहुंचे तो 1945 की एक घटना है कि लाहौर में एक कार्यक्रम के दौरान कुमार गंधर्व उनका एक कंसर्ट चल रहा था, जहां पर उन्होंने उस समय की दृष्टि से तबला वादकों को थोड़ा सा कम आंका जाता था, तो वहां पर इनको थोड़ा सा हुआ, अपमानित हुआ, फील हुआ। और उसके बाद उन्होंने तबला वादन का काम छोड़ करके गायन के क्षेत्र में अपने आप को प्रशिक्षित करना शुरू किया और यहाँ से उनकी संगीत की यात्रा शुरू होती है। और उसके बाद इनके जो जीवन में सामान्य रूप से बात करें तो फिल्म डायरेक्टर जो वी शांताराम थे, उनकी बेटी मधुरा, उनके साथ में इनका विवाह हुआ है pandit jasraj का। और इनका उपनाम जो है वो पूरी दुनिया में जो फेमस है, इनको सुरीले संत कहा जाता है। और दूसरा नाम है इनका रागों के रसिया। तो ये दो उपनाम इनके सामान्य व्यक्तित्व के अंदर में हम देखते हैं। आइए हम इनकी बात करते हैं संगीत में योगदान के बारे में। तो आप देखते हैं कि मेवात घराने में यहाँ के महाराणा जयवंत सिंह वाघेला और दूसरे हैं आगरा के स्वामी वल्लभ दास जी, इनसे इन्होंने संगीत की शिक्षा ली। ठीक है, ये उनके प्रारंभिक गुरु कह सकते हैं। इनसे इन्होंने संगीत की शिक्षा ली और संगीत की शिक्षा के बाद में जब वो खुद सिद्धस्थ हो गए हैं तो उन्होंने बाबा श्याम मनोहर गोस्वामी जी महाराज के सानिध्य में उनके साथ मिलकर हवेली संगीत पर एक व्यापक रिसर्च की, जो कि कई सारी संगीत की बंदिशें होती हैं, उन बंदिशों में से एक हवेली संगीत भी उस पर बेस्ड है। ठीक, तो आप देखेंगे कई सारी चीज़ों इन्होंने संगीत के क्षेत्र में डेवलप की हैं। हवेली संगीत के बाद में एक जो सबसे ज़्यादा इनकी प्रसिद्धि होती है उसको कहते हैं जसरंगी जुगलबंदी। क्या होती है ये? इस जुगलबंदी में क्या होता है, महिला और पुरुष जो गायक होते हैं ये एक साथ अलग-अलग रागों में गाते हैं और ये आपस में जुगलबंदी करते हैं। एक ने किसी एक राग में गाया, दूसरे ने फिर दूसरे अलग राग में गाया और इस तरीके से जुगलबंदी को ये जो विशेष नाम दिया गया है इसको बोलते हैं जसरंगी। ठीक है, तो ये जो संगीत में इनका पूरा योगदान था, इसकी वजह से इनके पास में sangeetmartand की उपाधि इनको प्राप्त हुई। उसके बाद फिर हम देखते हैं कि इनके प्रमुख शिष्य जो हुए, जिन्होंने संगीत को और आगे इनके बाद बढ़ाया है और आगे भविष्य में भी स्थापित करेंगे, तो उन प्रमुख शिष्यों में से एक संजीव अभ्यंकर है, दूसरे हैं तृप्ति मुखर्जी। ये प्रमुख शिष्य हुए हैं जो आज उनकी हिंदुस्तानी गायन शैली को पूरे विश्व में भी स्थापित करने का कार्य कर रहे हैं। अब संगीत के योगदान के बाद pandit jasraj की कुछ उपलब्धियों के बारे में बात करते हैं। 2006 में उनकी इस संगीत में साधना को नमन करते हुए नासा ने और इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने बृहस्पति यानी जुपिटर और मार्स के बीच में जो एस्ट्रॉइड होते हैं उनमें से एक एस्ट्रॉइड का नाम रखा है pandit jasraj के नाम से, जिसको बोला गया है 300128। तो ये 28 जनवरी 1930, ये उनकी डेट ऑफ बर्थ से मिलता जुलता नंबर किया गया है और बाद में उन्होंने इसको ऑफिशियली डिक्लेयर भी किया कि ये जो नाम है ये pandit jasraj के ऊपर ही पूरे तरीके से आधारित है। इसके पहले भी नासा और इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने दूसरे भी संगीतकारों के जो दुनिया में अपना नाम रखते हैं, जैसे कि एग्जांपल बात करें तो मोजार्ट, बीथोवन, इस तरीके से जो महान संगीतकार हुए हैं इस फील्ड में, उनके नाम पर भी ऐसे ही एस्टेरॉयड या जिनको हम क्षुद्रग्रह कहते हैं ये रखे गए हैं। तो एक बड़ा उपलब्धि इनके लिए। दूसरी एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है कि इन्होंने 8 जनवरी 2012 को अंटार्कटिका पर सी स्पिरिट नाम के एक क्रूज पर गायन किया। तो इस तरीके से यहाँ पर ये अंटार्कटिका में, इसी तरीके से नॉर्थ पोल में, इसी तरीके से जो बाकी कॉन्टिनेंट्स हैं, हर कॉन्टिनेंट पे इन्होंने संगीत का गायन किया है। इसकी वजह से ये एक मात्र पहले ऐसे भारतीय हैं जिन्होंने हर कॉन्टिनेंट पे अपने गायन किया है। उसके बाद में इन्होंने कई सारी फिल्मों में 2005 से 8 के बीच में कई फिल्मों में भी गायन किया है, जिसकी वजह से ये बॉलीवुड में भी काफ़ी चर्चित रहे हैं। pandit jasraj के जीवन पर आधारित एक किताब भी लिखी गई है रिसेंटली, जिसका नाम है रसराज pandit jasraj, और इसका लेखन किया है सुनीता बुद्धिराजा ने। आप स्क्रीन में देख सकते हैं सुनीता बुद्धिराजा, जिन्होंने pandit jasraj के जीवन के ऊपर एक किताब लिखी है। उसके बाद बात करते हैं इनकी जो पत्नी है मधुरा जसराज, इन्होंने जसराज प्रोडक्शंस के नाम से अपनी यूनिट में एक इनकी लाइफ पर आधारित एक डॉक्यूमेंट्री बनाई है pandit jasraj के बारे में। ठीक है, तो ये कुछ उनकी विशिष्ट उपलब्धियां रही। हम बात करते हैं उनके जीवन में पुरस्कारों के क्षेत्र में।
तो सबसे पहले संगीत के क्षेत्र में इनको जो अच्छा योगदान देने की वजह से संगीत नाटक अकादमी का पुरस्कार मिला था 1987 में। सिमिलरली संगीत के क्षेत्र में दूसरे जो महत्वपूर्ण पुरस्कार हैं जैसे दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड है, लता मंगेशकर अवार्ड है, महाराष्ट्र गौरव अवार्ड है, ये भी इनको प्राप्त हुए हैं। उसके बाद हम बात करते हैं पश्चिम बंगाल के विश्व उन्नयन संसद, उसने उन्होंने संगीत के क्षेत्र में इनको उपाधि दी है डॉक्टरेट की। इनके योगदान के चलते इनको ये उपाधि मिली है। उसके बाद भारत सरकार के द्वारा जो प्रमुख सिविलियन अवार्ड होते हैं वो भी इन्हें प्राप्त हुए हैं। जैसे वर्ष 2000 में सेकंड नंबर पे जो आता है वो आता है Padma Vibhushan पुरस्कार 2000 वर्ष में मिला इनको। उसके पहले उनको 1999 में Padma Bhushan अवार्ड मिल चुका है। उसके भी पहले 1975 में इनको Padma Shri अवार्ड मिल चुका है। तो भारत सरकार ने भी उनके इस योगदान को, संगीत के योगदान को नवाजा है इन पुरस्कारों के माध्यम से, जो भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों की श्रेणी में आता है। तो दोस्तों ये हमने आज डिस्कस किया pandit jasraj के जीवन के बारे में। I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। आपके लिए कुछ सूचनाएं हैं कि हमारा जो यूट्यूब चैनल है इसमें आप डेली हमारे साथ लाइव क्लासेस देख सकते हैं। रात को 9 बजे हमारी क्लासेस होती हैं। सुपर 10 current affairs के फैक्ट आपको इस चैनल में मिलेंगे, डेली मिलते हैं सुपर 10 current affairs फैक्ट्स। उसके बाद हम सब्जेक्ट वाइज अलग-अलग टॉपिक की टेस्ट सीरीज भी चलाते हैं। तो आपको ये सब कुछ हमारे चैनल gurukul24 में मिलेगा। तो आपने यदि अभी तक इसको ज्वाइन ना किया हो तो तुरंत ज्वाइन कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे बेहतरीन वीडियो हमेशा मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।